जय माता दी। आज इस वीडियो में जानेंगे पीरियड जल्दी लाने का उपाय, क्योंकि करवा चौथ आ रहा है, अन्य त्यौहार भी आ रहे हैं, दिवाली आ रही है, सारे व्रत त्यौहार आते हैं। इन दिनों हमें इसी बात का डर रहता है कि व्रत के दिन कहीं पीरियड ना आ जाए व्रत के आसपास, क्योंकि पूरे मन के साथ जिस तरह से हम तैयारियां करना चाहते हैं व्रत की, पूजा की, वह संभव नहीं हो पाती। अन्य लोगों से हमें पूजा करवानी पड़ती है। तो ऐसे में कोई ऐसा उपाय मिल जाए, जैसे कि 7-8 दिन बचे हैं करवा चौथ के, ऐसे में हमें पहले ही पीरियड आ जाए डेट से पहले, तो कहना ही क्या है, हम अपने मन से, खुले मन से पूजा इत्यादि कर सकेंगे। आज इस पर ही आधारित वीडियो है कि पीरियड को आप टाइम से पहले 5-6 दिन, 7-8 दिन पहले कैसे लाएं या बाद में कैसे लाएं। जैसे कि कोई भी व्रत हो, कोई भी त्यौहार हो, दिवाली आ रही है, अन्य व्रत आ रहे हैं, पीरियड जब आता है उस दिन खुले मन से कोई भी पूजा संभव नहीं हो पाती है। हर चीज़ को छूना वर्जित माना जाता है जब पीरियड आता है। हर महीने इस समस्या को झेलना पड़ता है। तो क्यों ना हम लोग कुछ ऐसे ही उपाय कर ले, घरेलू नुस्खे कर ले, जिससे कि पीरियड हम जब चाहें तब ला सकते हैं। ऐसे में सबसे पहला उपाय बहुत शानदार है यह नुस्खा। आपको अदरक ले लेनी है। आपको लगे कि अब इस दिन व्रत है, उससे पहले ही आप 7-8 दिन पहले जो है, या 4-5 दिन पहले 1-2 घंटे में ही यह काम कर लेता है। अदरक सबके घर में किचन में अवेलेबल होती है, आसपास से मिल जाती है मार्केट में। तो अदरक के छोटे छोटे टुकड़े कर लें और इसे किसी मिक्सी में या किसी चीज़ में कूट लें अच्छी तरह से, जो किचन में कोई भी ऐसी सामग्री हो कि जिससे कि यह आराम से कूट जाए। उसके बाद इसे कूटने के बाद आप इसे जो है उबाल लें, खूब उबालने दें। जैसे एक गिलास पानी कर लिया, उसका आधा बना लिया। आपसे ज़्यादा यह तीखा होता है तो इसमें गुड़ मिक्स कर लीजिए और इसे पी लीजिए। सिर्फ 1-2 घंटे के अंदर ही आपको पीरियड आना शुरू हो जाएगा और आप आराम से व्रत और पूजा कर पाएंगे। क्योंकि अदरक की तासीर गर्म होती है, इसमें अगर गुड़ डाल दिया जाए तो यह आराम से पिया जा सकता है। सिर्फ एक मैं ये जो नुस्खे लेके आई हूँ उनको एक बार में एक ही करना है, ज़्यादा बार आप करेंगे तो यह आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। तो अदरक का सबसे अच्छा उपाय है, नुस्खा है, तो आपको यह कर लेना है। सुबह पी सकते हैं आधा गिलास, शाम को पी सकते हैं, गुड़ भी डाल सकते हैं तो आराम से पी सकते हैं। तो यह उपाय बेहद कारगर है। अपने एक्सपीरियंस अवश्य लिखिएगा कि कैसे आपको यह हुआ था। इसके बाद जो दूसरा उपाय है, अजवाइन का पानी। आपको 1 चम्मच अजवाइन लेनी है या 2 चम्मच अजवाइन ले सकते हैं। इसे भी ठीक उसी तरह से जैसे पहले पानी गर्म होने दिया और उसमें 1-2 चम्मच अजवाइन डाल दिया, ठंडा होने के बाद इसे पी लेना है। अगर आप अदरक वाले उपाय या नुस्खे में कंफर्टेबल नहीं है तो अजवाइन का पानी आप सुबह या शाम पी सकते हैं। इसमें भी आप गुड़ मिक्स कर सकते हैं, चीनी मिक्स कर सकते हैं, क्योंकि कई लोगों से ये पिया नहीं जाता। बेहद कारगर उपाय है, आजमाया हुआ उपाय है। यह भी 1 या 2 दिन में असर, 1 या 2 घंटे में अपना असर कर देता है। तो इन दोनों उपायों में से आप एक उपाय अवश्य कीजिएगा अगर आपको पीरियड जल्दी लाना है। इसके बाद आप खट्टे फल खाना शुरू कर दीजिए। पपीते की तासीर गर्म होती है, वह खा सकते हैं, पाइनएप्पल खा सकते हैं, खजूर खाना शुरू कर दीजिए, खुद ब खुद ऑटोमेटिक ही पीरियड टाइम से पहले आ जाएगा। इसके बाद गुड़ का पानी, आप अजवाइन का पानी ना पी पाए, अदरक का पानी ना पी पाए तो गुड़ का पानी पीना शुरू कर दीजिए। 2 या 3 बार आप गुड़ का पानी पियेंगे तो खुद ही आपको 1-2 घंटे में पीरियड दिखने लग जाएगा और आप पूजा तक फ्री हो जाएंगे, खुले मन से आप पूजा कर पाएंगे। यह थे जल्दी लाने के उपाय। अगर आप देर से लाना चाहते हैं, जैसे कि डेट आपकी 24 तारीख की करवा चौथ है, 25 तारीख की आपकी डेट है या 26-27 की डेट है, तो आपको लगे कि पीरियड कहीं जल्दी ना आ जाए तो आप खट्टी चीज़ें अवॉइड करना शुरू कर दीजिए, ठंडी चीज़ें खाना शुरू कर दीजिए, जैसे खीरा हो गया या अन्य जो नारियल पानी इत्यादि हो गए, छाछ हो गई, इन ठंडी ठंडी चीज़ों को खाना शुरू कर दीजिए। गरम मसाले इत्यादि परहेज कर लीजिए। जो भी गरम वस्तुएं होती हैं, सौंफ इत्यादि खाना शुरू कर दीजिए, जिससे कि पीरियड देर में आए। और जो है वह आपकी व्रत पूजा, कोई भी घर में तीज त्यौहार आते रहते हैं तो यह उपाय आप अवश्य करके देखिए, फल आपको बहुत जल्दी मिलेगा। जैसे मैंने बताया, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। जय माता दी।